दोस्तों Reasoning का एक क्वेश्चन 99% बच्चे सॉल्व नहीं कर पाते हैं। देख लीजिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है जिससे कि ये क्वेश्चन आप गलत ना करें। दोस्तों यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन मार्क है, आपको इसी क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर सिक्स और एटीन में रिलेशनशिप फाइंड आउट कर लेते हैं। दोस्तों अगर आप सिक्स का स्क्वायर कीजिएगा तो ये आ जाएगा आपका थर्टी सिक्स। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए थर्टी सिक्स में आपके दो अंक हैं, थ्री और सिक्स। हम क्या करेंगे, थ्री इंटू सिक्स कर देंगे, दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा एटीन। सेम यही लॉजिक दोस्तों हम यहाँ पर एटीन और क्वेश्चन मार्क में अप्लाई करेंगे। एटीन का स्क्वायर कर देंगे दोस्तों तो ये आ जाएगा दोस्तों तीन सौ चौबीस। यहाँ पर देखिए हम तीन सौ चौबीस के तीनों अंकों का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, ये आ जाएगा दोस्तों आपका ट्वेंटी फोर। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी।